समाज पार्टी ने सभी चवालीस की चवालीस सीटों पर अपने प्रत्याशी की घोषणा की है और जिस प्रत्याशी की घोषणा एक बार बहुजन समाज पार्टी ने कर दी, उसमें कोई परिवर्तन ना है, ना कभी होगा। देखिए, जिले की कमांड हमने हमारे अनूप हैं, अनूप सिंह जी को जिला अध्यक्ष बनाया हुआ है, उनके नेतृत्व में ही जिला पंचायत का चुनाव हो रहा है। राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती जी का फोटो या हमारे माननीय विधायक जी का फोटो या हमारे पार्टी के किसी भी पदाधिकारी का, कार्यकर्ता का फोटो यदि लगाते हैं तो बहुजन समाज पार्टी पार्टी स्तर पर भी उनके खिलाफ कार्रवाई करने का काम करेगी।
तो इस तरह के जो कार्य करेंगे क्या उनको पार्टी से हटाया जाएगा या फिर उनके लिए कोई और कड़ी कार्रवाई की जाएगी?
जी, निश्चित तौर पर पार्टी की तरफ से निष्कासन की प्रक्रिया चालू है। कुछ लोगों को पार्टी से निष्कासित कर दिया गया है, कुछ लोगों के खिलाफ अभी जांच चल रही है।
नमस्कार, मैं सोनू कश्यप। खास जानकारी आज मैं आपको देने वाला हूं, क्योंकि हम बात करते हैं हमेशा यूथ की और यूथ की सोच विचार क्या है, ऐसी एक विचारधारा हम आज हम आपको देने वाले हैं, क्योंकि आज हमारे साथ एक मुख्य अतिथि हमारे जो कि यूथ भी हैं और हमारी सोच विचारधारा से और आपकी सोच विचारधारा से, क्योंकि एक यूथ आज की जनरेशन में अगर बात करें तो समाज सेवा में भी सबसे आगे है और राजनीति में भी सबसे आगे है। तो राजनीति की हम चर्चा कर रहे हैं क्योंकि चुनाव का माहौल चल रहा है और क्षेत्रीय पंचायत यानी त्रिस्तरीय चुनाव जो चल रहे हैं उसमें लगातार हर एक प्रत्याशी अपनी कमर कसे घूम रहा है और प्रचार प्रसार तो ऐसे ही चलता रहेगा, लेकिन खास मुलाकात हम आज अपने मुख्य अतिथि से कराने जा रहे हैं, क्योंकि शिक्षा के बाद सीधे ही वो उतर चुके हैं आपकी राजनीति में और बसपा के प्रदेश अध्यक्ष आदित्य बृजवाल जी की जो इस वक्त हमारे साथ हैं। आदित्य जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है Rahi news में।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
आदित्य जी, जैसे कि विचारधारा सबसे बात हमने कही है कि एक यूथ की विचारधारा क्या है, तो क्योंकि जॉब कर सकते थे, किसी भी फील्ड में जा सकते थे या फिर अपना बिजनेस बना सकते थे, आप राजनीति में क्यों है? मेरा सवाल यही है आपसे।
देखिए, सबसे पहले तो मैं माननीय बहन कुमारी मायावती जी का धन्यवाद करना चाहता हूं कि उन्होंने मेरे जैसे युवा पर भरोसा जताया और मुझे बहुजन समाज पार्टी की प्रदेश अध्यक्ष की कमान यहां पर उत्तराखंड में मुझे सौंपने का काम करा। और जैसा कि आपने मुझे ये कहा कि भाई अन्य फील्ड में भी जा सकते हैं, तो देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि मेरी एजुकेशन भी बहुत अच्छी जगह से हुई, दिल्ली यूनिवर्सिटी से मैं पढ़ करके आया और मैं आगे भी बहुत अच्छा स्टडी में या अन्य चीज़ों में कर सकता था, परंतु मेरे पिताजी पहले पॉलिटिक्स में थे। मेरे पिताजी ने सेवा करी, लोगों की सेवा करी, लेकिन उनके बाद मैं उनके कारवां को आगे बढ़ाने के लिए, उनके किए हुए कामों को आगे बढ़ाने के लिए मैंने भी निश्चय किया कि मुझे भी पॉलिटिक्स में आना चाहिए और मुझे भी लोगों की सेवा करनी चाहिए। मैं लगभग 21 साल की उम्र से ही लोगों की सेवा में लगा हुआ हूँ और आगे भी जब तक इस शरीर में प्राण है मैं लोगों की सेवा में लगा रहूँगा।
आदित्य भाई, अभी आपने कहा कि पिताजी से ही प्रेरणा मिली है, तो पिताजी तो लगातार आपके समाज सेवा में बहुत समय से रहे, मुझे लगता है कि, और हमेशा एक ही चिन्ह है कि बसपा में वो जुड़े रहे। पिताजी से मुख्य रूप से और आपको क्या क्या सीखने को मिला?
देखिए, मेरे पिताजी बहुजन समाज पार्टी के विधानसभा से ले विधानसभा अध्यक्ष से लेकर के विधायक बनाने का काम बहुजन समाज पार्टी ने मेरे पिताजी को किया। मैं भी अपने पिताजी से प्रेरणा लेकर के बहुजन समाज पार्टी की राजनीति कर रहा हूँ। आज माननीय बहन कुमारी मायावती जी ने मुझे प्रदेश अध्यक्ष की कमान सौंपी है। मैंने अपने पिताजी से प्रेरणा लेने का काम किया कि जब मेरे पिताजी ने इस बहुजन समाज पार्टी का काम करने का काम करा तब हमारे समाज के पास कुछ भी नहीं था। हमारा समाज साइकिलों पर चल करके, पैदल चल करके इस बहुजन समाज पार्टी के मिशन मूवमेंट कारवा को आगे बढ़ाने का काम कर रहा था। आज जब हमारे समाज के पास बहुत कुछ है तब भी मैं यही कोशिश करता हूँ कि बिना किसी प्रोटोकॉल के अगर अगर घर घर जा कर के भी बहुजन समाज पार्टी के मिशन मूवमेंट को बढ़ाना पड़ेगा तो मैं घर घर जा कर के भी मिशन मूवमेंट को बढ़ाने का काम करूँगा, क्योंकि हमारे बड़े बुजुर्गों ने, हमारे पिताजी ने इस मिशन मूवमेंट को बढ़ाने के लिए काफ़ी हद तक योगदान दिया है।
आदित्य भाई, जैसे कि प्रदेश अध्यक्ष यानी एक बहुत बड़ा पद बैठता है, आप डायरेक्ट प्रदेश अध्यक्ष के जो पद है उसको सीधा गाँव में ले आए।
देखिए, मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर हम कि बड़े पद पे हैं या छोटे पद पे हैं, लेकिन हमको जनता के बीच में जाना पड़ेगा।
पहले सुनने में लगता था कि बहुत बड़ा पद है प्रदेश अध्यक्ष, उसे मिलने के लिए लाइन में लगना पड़ता होगा पहले आपको भी पिताजी के साथ।
देखिए, कहने सुनने की बातें होती हैं, छोटा बड़ा पद कोई नहीं होता। अगर हमें मिशन मूवमेंट का काम करना है, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी सिर्फ एक राजनीतिक पार्टी नहीं, एक विचारधारा है, एक मिशन है, एक मूवमेंट है, और इस विचारधारा को जन जन तक पहुंचाने के लिए हमें घर घर जाना पड़ेगा, प्रत्येक व्यक्ति से हमको मुलाकात करनी पड़ेगी। और हमारी पार्टी का भी उद्देश्य है कि अंतिम व्यक्ति तक, जब तक कि हम सरकार की जितनी भी योजनाएँ हैं, जितनी भी हमारी विचारधाराएँ हैं, सबको पहुँचा नहीं देते, तब तक कि हमारा मिशन मूवमेंट कंप्लीट नहीं होगा।
अभी अभी जैसे कि विधानसभा चुनाव भी खत्म हुए थे और मुझे लगता है कि बहुत बड़ी बात रही है कि प्रदेश के अंदर दो सीटें तो बहुजन की आप निकाल के लिए ही आए थे, तो किस तरह से विचारधारा अभी रुख कर रही है, क्योंकि त्रिस्तरीय चुनाव चल रहे हैं ग्राम पंचायत के, उसमें क्या अपने पड़ाव चल रहे हैं आप?
देखिए, बहुजन समाज पार्टी अपने कार्यकर्ताओं के बल पर बहुत मजबूती के साथ हमेशा से ही चुनाव लड़ती रही है। अभी 2022 का जो चुनाव हुआ है उसमें हमारे दो विधायक जीतने का भी काम हुआ, कई सारी सीटों पर हम दूसरे नंबर पर रहे। हमारे कार्यकर्ताओं ने बहुत अच्छी मेहनत करी। और अभी आपने बात करी त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की, तो त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में बहुजन समाज पार्टी हमेशा से ही मजबूत रही है। और इस बार भी आप देखेंगे कि जब ये रिजल्ट आएगा 26 तारीख को, बहुजन समाज पार्टी के सबसे ज़्यादा सदस्य जीतने का काम होगा। और मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जब जब त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव हरिद्वार जिले में हुए हैं, बहुजन समाज पार्टी का ही बोर्ड बना है, सबसे ज़्यादा सदस्य बहुजन समाज पार्टी के जीतते हुए आए हैं।
ये तो एक पुराना पहले से रिकॉर्ड रहा है कि बहुजन समाज पार्टी जो है अगर त्रिस्तरीय चुनाव यानी हम जनपद के बात करें तो जनपद के अंदर जो आपके जिला पंचायत चुनाव होते हैं उसमें हमेशा से एक रिकॉर्ड रहा है। अभी 2023 चलने वाला है, यानी 2022 की समाप्ति की ओर भी हम लोग, अभी किस तरह से आपकी रणनीति चल रही है क्षेत्र में?
देखिए, त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव आने वाले आगामी लोकसभा 2024 की तैयारियों के तौर पर देखा जा रहा है, एक सेमीफाइनल के तौर पर देखा जा रहा है। यदि हम सब लोग मिलकर के बहुजन समाज पार्टी का यहाँ पर जिला पंचायत का अध्यक्ष बना लेते हैं, तो मैं निश्चित तौर से आपको ये कहना चाहता हूँ कि आने वाले लोकसभा के चुनाव में हरिद्वार की सीट जो लोकसभा की होगी उसको भी बहुजन समाज पार्टी जीतने का काम करेगी। और मेरे लिए चुनाव एक प्रक्रिया है, चुनाव आते जाते रहते हैं, लेकिन बहुजन समाज पार्टी का मिशन मूवमेंट को मैं आगे बढ़ाने के लिए निरंतर कार्य करता रहूँगा। पहले भी आपने देखा कि जब से मैं प्रदेश अध्यक्ष बना हूँ, मैं घर घर जा कर के, गाँव गाँव जा कर के बहुजन समाज पार्टी के सदस्यता अभियान के माध्यम से लोगों से मिलने का काम कर रहा हूँ। जितने भी समाज के, जो सर्व समाज के जितने भी आ, किसी ने कोई किसी के ऊपर अत्याचार हुआ है, उनके खिलाफ आवाज़ उठाने का भी मैंने काम किया है। चाहे आप देहरादून में हमने अभी हर्रावाला का प्रकरण हो, उसमें भी हम सब लोग पहुँचे। अभी आपने रुड़की में भी देखा कि हजारों हज़ार की संख्या में बहुजन समाज पार्टी के कार्यकर्ता सड़कों पर थे। तो बहुजन समाज पार्टी सड़क से लेकर के संसद तक सर्व समाज की बात को उठाने का काम करेगी।
प्रदेश में बहुत सारी तैयारी चल रही है और आप भी लगातार जनता के बीच में जा रहे हैं। जनता के बीच में जैसे कि आज भी आप एक कार्यक्रम में थे भगवानपुर क्षेत्र में बहुत बड़ा आयोजन रखा गया था जिला पंचायत सीट वहाँ पर जो आपके उम्मीदवार हैं, किस तरह से विचारधारा से क्या यूथ भी आपके साथ में चल रहा है?
जी निश्चित तौर पर देखिए, माननीय बहन जी ने मुझ पर विश्वास जताया और मैं जो यूथ है उससे भी ये कहना चाहता हूँ कि आप लोग भी बहुजन समाज पार्टी के साथ, जैसे आपके आपके बड़े बुजुर्गों ने बहुजन समाज पार्टी को मजबूत करने का काम किया है, आप भी उसी प्रकार प्रकार से बहुजन समाज पार्टी को मजबूत करने का काम करें। और जब से मैं प्रदेश अध्यक्ष बना हूँ तब से यूथ का भी बहुत ज़्यादा झुकाव बहुजन समाज पार्टी की तरफ को है। इस बार भी आपने देखा होगा जो हम, हमने लिस्ट जारी करी उसमें लगभग सत्तर से अस्सी परसेंट युवाओं को हमने भागीदारी देने का काम किया, क्योंकि इक्कीसवीं सदी युवाओं की सदी है और युवाओं के कंधे पर ही इस पार्टी का, समाज का, का भार टिका हुआ है। युवा अगर बढ़ेगा तो ये देश भी बढ़ेगा, ये समाज भी बढ़ेगा, हमारी बहुजन समाज पार्टी भी बढ़ेगी।
अभी आदित्य भाई आपने लिस्ट की बात की है कि लिस्ट अभी आपने जारी की थी, कुछ आ, कुछ ऐसी विपक्षी है लोग हैं कुछ जो पार्टी को ख़राब करना चाह रहे हैं, नाम ख़राब करना चाह रहे हैं, ऐसे कुछ मुद्दे भी उठ रहे हैं क्षेत्र में देखा जाए तो कुछ तीन चार सीटें आपके संज्ञान में आई होंगी जहां पर आप ही के कार्यकर्ता हैं और वो लगातार विपक्ष में जा रहे हैं।
देखिए, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, बहुजन समाज पार्टी ने सभी चवालीस की चवालीस सीटों पर अपने प्रत्याशी की घोषणा की है और जिस प्रत्याशी की घोषणा एक बार बहुजन समाज पार्टी ने कर दी उसमें कोई परिवर्तन ना है ना कभी होगा। बहुजन समाज पार्टी अपने कार्यकर्ताओं को मजबूती के साथ चुनाव लड़ाने का काम कर रही है और कुछ सीटों पर, जैसा कि आपके माध्यम से, मीडिया के माध्यम से मुझे पता चला कि कुछ, कुछ सीटों पर अन्य जो लोग हैं वो बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्षा बहन कुमारी मायावती जी का फोटो या हमारे माननीय विधायक जी का फोटो या हमारे पार्टी के किसी भी पदाधिकारी का, कार्यकर्ता का फोटो यदि लगाते हैं तो बहुजन समाज पार्टी पार्टी स्तर पर भी उनके खिलाफ कार्रवाई करने का काम करेगी और हम सब लोग कानूनी रूप से भी उनको सबक सिखाने का काम करेंगे, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी की छवि को धूमिल करने के लिए इस प्रकार के लोग पार्टी को बदनाम करने के लिए इस प्रकार की एक्टिविटीज़ कर रहे हैं।
तो क्या है जो इस तरह का जो कार्य करेंगे क्या उनको पार्टी से हटाया जाएगा या फिर उनके लिए कोई और कड़ी कार्रवाई की जाएगी?
जी निश्चित तौर पर पार्टी की तरफ से निष्कासन की प्रक्रिया चालू है। कुछ लोगों को पार्टी से निष्कासित कर दिया गया है, कुछ लोगों के खिलाफ अभी जांच चल रही है। उन लोगों को भी यदि पार्टी के खिलाफ कोई कार्य करेंगे तो बिल्कुल भी बख्शा नहीं जाएगा, उनके खिलाफ अनुशासन, अनु, अनुशासन की कार्रवाई होगी। और मैं आपको बता देना चाहता हूँ, यदि वो लोग अभी भी नहीं रुके तो उनके खिलाफ कानूनी रूप से जो भी प्रक्रिया होगी, कानूनी रूप से भी उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
जिले में लगभग चवालीस उम्मीदवार आपके उतरे हैं जिनको आपने टिकट दिया है, कितनी उम्मीद करते हैं कि कितने लोग कितने प्रतिशत इस बार जीत जाएंगे?
देखिए, मैं तो उम्मीद करूंगा कि चवालीस के चवालीस उम्मीदवार बहुजन समाज पार्टी के जीत करके आएंगे और संख्या तो मैं नहीं बता सकता क्योंकि हमारी सभी सीटों पर बहुत अच्छी तैयारी है, परंतु मैं आपसे ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि आने वाले समय में बहुजन समाज पार्टी का ही जिला पंचायत अध्यक्ष बनेगा। और मैं आप लोगों के माध्यम से ये भी अपील करना चाहता हूँ कि सभी मतदाताओं से अपील करना चाहता हूँ कि आप सब लोग बहुजन समाज पार्टी का जो समर्थित प्रत्याशी है उसको वोट दे करके बहुजन समाज पार्टी के सभी प्रत्याशियों को जिताने का काम करें।
आदित्य भाई, एक छोटा सा हमारा सवाल बनेगा, क्योंकि प्रदेश अध्यक्ष की कमांड आपके हाथ में और एक कम उम्र है बहुत, तो गाइडेंस कहाँ से मिलता है आपको? अच्छा, निर्णय लेने के लिए
देखिए, मैं अपने मैं अपने सभी बड़े बुजुर्गों की सलाह समय समय पर लेता रहता हूँ। अपनी पार्टी के ज़िम्मेदार जितने भी पदाधिकारी हैं सबकी सलाह से ही, जैसे टिकट की अगर बात हम करें तो टिकट में भी हमने सबकी सलाह से, पार्टी के ज़िम्मेदार सभी पदाधिकारियों की सलाह से टिकट का चयन करने का काम किया। मैं आपको बता देना चाहता हूँ, मेरी उम्र भले ही कम है पर तजुर्बा मेरे मुझे बहुत है। मेरे पिताजी तीन बार विधायक रहे, मैं उनके साथ लग करके चलता था, उनके कार्यशैली को बराबर देखने का काम करता था, उनसे भी मैं प्रेरणा लेने का काम करता हूँ और अपने सभी सभी बड़े बुजुर्गों से, सभी जिम्मेदार पदाधिकारियों से प्रेरणा लेकर के मैं बहुजन समाज पार्टी का, बहुजन समाज पार्टी को बढ़ाने के लिए निरंतर कार्य करता रहता हूँ।
जैसे कि आप, आप तो पूरे प्रदेश की कमांड संभाल रहे हैं, जिले की कमांड आपने अभी किसके हाथ में दी है, उसकी क्या रूपरेखा चल रही है?
देखिए, ज़िले की कमांड हमने हमारे अनूप हैं, अनूप सिंह जी को जिला अध्यक्ष बनाया हुआ है, उनके नेतृत्व में ही जिला पंचायत का चुनाव हो रहा है। मैं आपको बता देना चाहता हूँ, पूरे प्रदेश में ही बहुजन समाज पार्टी बहुत मजबूत है और इस बार बहुजन समाज पार्टी का हाथी मैदान से लेकर के पहाड़ तक चढ़ने का काम करेगा।
बहुत सारे प्रत्याशी जो लगातार पार्टी में रहे हैं वो छोड़कर भी जा रहे हैं पार्टी, क्या क्या कारण रहा, क्या मानते हैं आप?
देखिए, कुछ लोग मौका प्रस्त लोग होते हैं जिनको बहुजन समाज पार्टी ने बहुत ज़्यादा सम्मान दिया, टिकट दिया, चुनाव लड़ाया, बहुत अच्छे तरीके से उनको चुनाव लड़ाया। कुछ लोग बहुजन समाज पार्टी को अपनी जो निजी स्वार्थ के चलते छोड़ करके चले गए। मैं उन सब लोगों से ये कहना चाहता हूँ कि जनता आपके साथ नहीं है, क्योंकि जनता और जो वोटर है वो बहुजन समाज पार्टी के साथ है। आपको जो भी मान सम्मान वोट के रूप में मिला वो बहुजन समाज पार्टी की वजह से मिला है। जो लोग इस प्रकार के इस प्रकार से बहुजन समाज पार्टी को छोड़ करके चले गए, जनता उनको देखने का काम कर रही है। जब समय आएगा, जब वो कोई छोटा बड़ा चुनाव लड़ेंगे तो जनता उनको मुंह तोड़ जवाब देने का काम करेगी।
आदित्य भाई, बिल्कुल ये तो बात होगी राजनीति की। एक और हम सवाल कर लेते हैं कि जनता के लिए अभी एक संदेश आपका हम चाहेंगे कि आप जनता को एक अपील करें कि वो किस तरह से, क्योंकि आपने कहा कि चवालीस सीटें हम जिता कर लाएंगे, तो क्या संदेश रहेगा जनता के लिए, बुजुर्गों के लिए और महिलाओं के लिए?
देखिए, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, बहुजन समाज पार्टी सर्व समाज की पार्टी है, सर्व समाज को साथ लेकर के चलती है। बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्षता चार चार बार मुख्यमंत्री रही, तब भी उन्होंने सर्व समाज का काम करने का काम किया। मैं तो जनता से यही अपील करना चाहता हूँ कि बहुजन समाज पार्टी की कार्यशैली को देख करके, बहुजन समाज पार्टी की विचारधारा को देख करके आप लोग मतदान करने का काम करना। और चवालीस की चवालीस सीटों पर बहुजन समाज पार्टी ने बहुत मजबूत प्रत्याशी उतारे हुए हैं जो आपके मान सम्मान में दिन रात खड़े रहेंगे। बहुजन समाज पार्टी का हर एक छोटा बड़ा कार्यकर्ता आपके मान सम्मान में खड़ा रहेगा। उसी बात को देखते हुए आप बहुजन समाज पार्टी के प्रत्येक प्रत्याशी को चुनाव लड़ाने का, जिताने का काम करें।
अभी एक मामला भी आया था कि उसमें आप लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी रुड़की के अंदर कि आपके प्रदेश अध्यक्ष का काफिला जा रहा था नॉमिनेशन के लिए, उनके साथ कोई छेड़छाड़ या उनको कोई रोकथाम की गई थी उसमें?
देखिए, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, बहुजन समाज पार्टी बहुत मजबूती के साथ त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को लड़ रही है। इसी इसी से हड़बड़ा करके, बौखलाहट से भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार है वो सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग करके बहुजन समाज पार्टी के पदाधिकारियों को, बहुजन समाज पार्टी के कार्यकर्ताओं को और प्रत्याशियों को डराने धमकाने का काम कर रही है। हम लोगों ने आप लोगों के माध्यम से, प्रेस के माध्यम से भी माननीय चुनाव आयोग से ये अपील की थी कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार को सबक सिखाने का काम करे और निष्पक्ष तौर पर चुनाव कराने का काम करे। अभी हमारे जिलाध्यक्ष जी की गाड़ी कई बार चेक हो चुकी है। हमारे सुभाष वर्मा जी जो निवर्तमान जिला पंचायत अध्यक्ष हैं, उनका भी पर्चा निरस्त कर दिया गया, जबकि उन, उनका पर्चा बिल्कुल सही था, वो उसके खिलाफ हाईकोर्ट भी गए हुए हैं। मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि बहुजन समाज पार्टी का कार्यकर्ता डरने वाला, झुकने वाला नहीं है। बहुत मजबूती के साथ हम सब लोग ये चुनाव लड़ने का काम कर रहे हैं और निश्चित तौर पर चुनाव को जीतने का भी काम करेंगे।
तो आदित्य बृजवाल जी के आपने भी विचार सुने हैं, तो तमाम जानकारी हम आपको Rahi news के माध्यम से अब ग्राउंड रिपोर्टिंग पे देंगे कि ग्राउंड रिपोर्टिंग में चवालीस जो सीटें हैं जिला पंचायत के अंदर, उन चवालीस सीटों में किसका दबदबा किसका सबसे ज़्यादा है, क्या भाजपा और कांग्रेस पार्टी को टक्कर दे रही है बसपा, ये भी हम आपको वीडियो में दिखाएंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात हम आपको फिर से बता दें कि बसपा का अपना एक परचम रहा है कि ग्राम पंचायत चुनाव जो चलते हैं, यानी त्रिस्तरीय चुनाव हमेशा आते हैं, तो उसमें सबसे ज़्यादा सीटें जो बहुत भारी बहुमत से निकाल कर लाती है बसपा पार्टी पहले से लाई है। और अभी देखना होगा कि इस बार क्योंकि नया भारत है और बदलता भारत है, क्योंकि युवाओं के हाथ में भारत की पीढ़ी है, तो युवाओं को क्या मत इस बार रहने वाला है चुनाव के त्रिस्तरीय चुनाव के नतीजे। और 26 यानी अभी 26 सितंबर को चुनाव होना है और 28 सितंबर को चुनाव का ओपनिंग भी हो जाएगा, तो तब तक देखते हैं कि क्या रहेगा। और आदित्य बृजवाल जी से बहुत अच्छी बात मिली है कि वो एक यूथ है और राजनीति में क्यों आए वो भी हमने आपको बता दिया। तो तमाम जानकारी मैं Rahi news पर सोनू कश्यप आपको देता रहूँगा। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।